हलो एवरिवन आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है 26 दिसंबर 2019 को इस साल का आखरी सूर्य ग्रहन है पहले के भी मैं दो वीडियो में मैंने आपको बताया है इसके बारे में और काफी सारी उसमें जानकारी दी है खास कर प्रेगन टुमेंस के लिए काफी सारी जानकारी उसमें है आज की वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ सूर्य ग्रहन कहां कहां कुन है और कहां कहां आंशिक रूप से दिखने वाला है बट उससे पहले आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और एच से ही अच्छे अच्छे इंट्रमेशन आपको मिलते रहे इसके लिए आपको वैल बटन भी दबाना बहुत जरूरी है जिससे कि मैं अपना न्यू वीडियो जब भी लेके आऊं तब आपको उसकी नोटिफिकिशन मिल सके तो जल्दी से दबा लीजे वैल बटन और सब्सक्राइब भी कर लीजे वीडियो अगर अच्छा रगे तो प्लीज लाइक करना और बहुत सारा शेयर करना चलिए बात करते हैं आगे बात करे भारत में तो सूरिय ग्रहन यहाँ पे पूर्ण ग्रहन नहीं होगा क्यूंकि चंद्रमा की छाया सूर्य च के पूरे भाग को नहीं ढख पाएगी इस ग्रहन में सूरे का बाहरी हिसा प्रकाशित ही रहेगा प्रित्वी विग्यान मंत्राले द्वारजारी एक बयान में बताया गया है कि भारत में सूर्य दोय के बाद इस वालियकार सूरे ग्रहन को देश के दश्री भाग के कर्नाटक केरल तमिलनाडू में देखा जा सकेगा जबकि देश के अन्य हिस्ते में या आंजिक रूप से ही दिखाई देगा वालियकार मिंस होता है खंडित रूप तो भारत के अलावा ये और किस देश में दिखने वाला है ये भी मैं आपको बता देती हूँ या भारत के अलावा नेपाल, भुटान, बांगलादेश, UAE, स्री लंका के उत्री भाग, ओमान, कतर, सिंगापूर, बोर्नियो, साओधी अरब, मलेशिया, सुमात्रा दीव समू में भी खंडित रूप से ही होके गुजरेगा तो वीडियो में मैंने आपको अच्छे से बता दिया कि ये भारत में कहां कहां आंशिक और कहां कहां खंडित रूप से दिखने वाला है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि इंडिया में यह नहीं दिखेगा, ये पूरे इंडिया पे पूरे भारत में दिखने वाला है और इन इन जगों पे जो मैंने आपको आउट ओफ इंडिया के नाम बताये यहां से होके गुजरेगा तो इन सारे जगों पे ग्रहन रहेगा प्रेगनेंट महिलाओ के लिए मैंने पहले भी वीडियो में बताया है कि उनको क्या-क्या साथानी करनी चाहिए और आगे भी मैं एक दो वीडियो ऐसी लाती रहूंगी जिसमें आप लोगों के लिए अच्छी इंफर्मेशन हो तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज इसको लाइक कीजिए जितना जैदा हो सके शेयर कीजिए और हो सके तो इसको अपने सारे सोशल मेडिया पर भी शेयर कर दीजिए चलिए अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक कर देना जरूर आप लोग लाइक नहीं करते तो जल्दी से लाइक करो चलो फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में ट्लेंट बाबाए